Karan Johar Bigg Boss 15 को होस्ट करके बहुत बड़ी आफत मोल लेना शुरू कर चुके हैं, क्योंकि अब आपको बता दूं कि जो big boss 15 आने वाली है वुट ऐप पे, वुट ओटीटी, जिसपे कि पूरी तरीके से कोई एडिटिंग नहीं, पूरी तरीके से लाइव स्ट्रीमिंग चलेगी और जिसको एक से लेके पांच एपिसोड तक जो है वो करण जौहर होस्ट करेंगे। तो इससे पूरी तरीके से करण जौहर इस बार आफत मोल ले रहे हैं। सोर्सेज ये भी कहती हैं कि पाँच से छः एपिसोड करने के बाद फिर क्या सलमान खान आ जाएंगे, लेकिन सूत्रों से तो यही पता चल रहा है कि पिछले बार जिस तरीके से टीआरपी पूरी तरीके से लो हो गई थी सलमान खान के होस्ट करने की वजह से, हो सकता है कि करण जौहर को एक से पांच एपिसोड को करने के लिए मौका दिया गया हो और फिर उसके बाद इन्हीं को आगे अग्रसर कर दिया जाए। लेकिन अब यहाँ पे करण जौहर अपने आप को जिस तरीके से नेपोटिज्म का महाधीश और जिस तरह से नेपोटिज्म का मसीहा माने जाते हैं, और कहना और देखना बिल्कुल ये लाजमी होगा कि इनका क्या एंगल होता है इस शो में, क्योंकि ये ट्विटर के ट्रोल्स के फादर हैं, क्योंकि इनको ट्विटर पे इतने ज़्यादा ट्रोल्स लोग करते हैं फिर भी इनको कोई फर्क नहीं पड़ता, ये अपनी जो बातें हैं वो खुल करके करते हैं। लेकिन इनके ऊपर ऐसे ऐसे आरोप लगे हुए हैं जिससे कि इस आरोप से अभी तक वो उभरे नहीं हैं और ना निकल पाए हैं। जैसा कि एसएसआर का मामला हुआ था तो बहुत सारे लोगों ने इनको यही कहा था कि ये बहुत ही घमंडी है, अकरू है, ये किसी को इंडस्ट्री में घुसने नहीं देना चाहता है, ये कुछ लोग मिल करके अपनी पूरी तरीके से गैंगिज्म ग्रुपिज्म बनाते हैं और फिर ऐसे लोग ही जाकर के आउटसाइडर को उस इंडस्ट्री में काम नहीं करने देते हैं। तो बहुत तरह के आरोप करण जौहर के ऊपर लगे थे, लेकिन इसके ऊपर करण जौहर ने कभी कोई रिएक्ट नहीं किया और यही कारण है कि करण जौहर इस चीज़ को मानते हैं कि सच में मैं जो हूं अकरू हूं, घमंडी हूं। और इस तरह की चीज़ें अगर उन्होंने एक शो भी लाया था कॉफ़ी विद करण, जिसमें कि उन्होंने साफ तौर पे बहुत ही बेइज्जती की थी एसएसआर को लेकर के, और फिर उन्होंने ये भी कहा था एक शो में कि मैं अपने फूफा के बेटी को लॉन्च करूं कि चाचा के बेटी को लॉन्च करूं, उससे किसी को क्या फर्क पड़ता है। तो इस तरह की विवादित बयान देकर के खुद करण जौहर ट्रोल हो चुके हैं और ये कोई आम बात नहीं है। लेकिन देखना ये होगा कि क्या वुट ओटीटी ऐप पे जो ये होस्ट करेंगे big boss 15, उसकी टीआरपी क्या होती है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन जिस तरह से इनके हैटर्स पूरे देश और दुनिया में भरे हुए हैं, हमें नहीं लगता कि इस शो की कुछ ज़्यादा टीआरपी होगी। हालांकि आप क्या सोचते हैं इस विषय में, अपने विचार जरूर व्यक्त कीजिएगा।